हमारे सामने आ चुक है क्राउन जूल्स का पूरे बेटिंग और आपको पता है 95% बेटिंग और जो है वो हमीशा सही ही हो इसका मले आपको अल्मूस सारे रिजल्स पता चलने वाले आप वीडियो को एंड तक देखते रहे ना क्या तुमारी नीकी जो इंजरी वो पूरी तरीके से ठीक हो चुक है तो गोल्डवाग ने आपर रिस्पॉंस दिया पूरी तरीके से तो ठीक अभी नहीं हुई है पर यह अभी उतनी ठीक है कि मैं यहाँ पर जो बॉबी लेश के उसकी एस को किक कर सकता हूँ इसका मतलि सकते हैं बात करते ऐ बाहिनी रॉयल रंबल के बारे में अब देखो बाई रॉयल रंबल में होने वाले इस बार ब्रॉक लेस नरा अब यहाँ पोस्ट बैसे चाहने रहे हैं चकुछाने हरा है तिकेट्स ले नहीं, इसके टिकेट्स भी अवालीबल हो चक्किए है, आप जा सकते हैं, तिकेट्स Byघ मास्टर पर और आप जाके टिकेट्स ले सकते हैं, अभी यहाँ पर हमें यही सबसे बड़ी 40 के उपर की एज का है वहाँ पर बहुत बड़े-बड़े नाम से जारो का नाम है बोबी लेश्ली का एजिस चाल्स का रैंडी ओटन का बहुत बड़े-बड़े नाम है पूरी लिस्ट भी यहाँ पर देख सकते हो और प्लस अभी इन में तो सबसे बड़े नाम है ही नहीं जो की 50 से भी उपर का है भाई यहाँ पर आप देख सकते हो जो गोल बगए वो 50 के उपर के हैं ब्रॉक लेस्टनर 45 प्लस के हैं 44 के आईगेस वो तो इसलिए बाई जो पार्ट टाइम यहाँ पर सूपर शार्ड है वो भी भाई 40 के उपर के ही है तो ऐसे बहुत सारे और सूपर शार्ड भी है और ऐसे कुछ सूपर शार्ड है जो 40 के होने ही वाले है जैसे नाटाल लिया हो गई डेमें प्रीस्ट हो गए तो इसलिए WWE इस बारे में बहुत जादा अवेर है रेस्लिंग और रेडियो में हमें पता चला कि WWE कोशिश ही यही करेगा NXT 2.0 का यहाँ पर में मोटिफ यह था कैसे और नए टैलेंट्स को लाया जाए जो 20s में अपने ताकि यंग यंग सूपरशास आ सके और हमें बड़िया एंटरेन कर सके बाई WWE किस तरीके से इस चीज़ को इंपलेमेंट करता है वो देखने लायक होगा बाई क्योंकि हमें भी ऐसा फील होता कि और ब्रॉक लेस्न और रोमनेंस का फेस ओफ होने वाले यह मैं आपको भाई लास्ट वीक ही बता चुका हूँ लेकिन मैं आपको एक और चीज़ बता दो भाई कि अभी जो यहां पर स्मैकडाउन का एपिसोड है ना उसकी सारी जो टिकेट्स है ना उसमें से 96% सोलड़ाउट हो चुकी है इसका मला जब तक हमें स्मैकडाउन का एपिसोड दिखाए देगा हो सकता है सारी टिकेट्स भी सोलड़ाउट हो जाए कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी इसका मला जो रोग का हाल था टेंडेंस का वहसा हाल तो इसका नहीं होने वाला जहां पर 14,000 सीडे थी रोग के एपिसोड में और आए कितने बन देते हैं चार अजार के आसपस और यहां पर तो काफ़ी सार लोग आ चुक है अबड़ी बात करते हैं दिसंबर के पे-पर वीव के बारे मैं January 1 को मिला नए साल के दिन Day 1 नाम से एक निया पेपर वीव आने वाले WWE को और इसलिए WWE चाहता है कि December में कोई पेपर वीव ना होता कि यह जादा ही ऐसे matches बड़े-बड़े ना advertise करने पड़े और एक धंका पेपर वीव डेवन को हमें दिख सके तो इसका मला भाई December को कोई पेपर वीव नहीं होगा obviously हमें November में दिखाए देगा Survivor Series और उसके बाद direct हमें जाके January में दिखाए देगा पहला Day 1 का जो पेपर वीव होगा वो और उसके बाद 29 January को दिखाए देगा Royal Rumble तो यह एक छोड़ी सी update आई थी जो मुझे लगा आपको बता देनी चीए बात करते हैं हमारी main event story के बारे में बाई सारे हमारे सामने batting odds आच चुके है पूरे crown jewels के बारे में और सबसे जादा जो हमारे सामने चीजे आई है न वो आई है हमारी main event वाले matches है सबसे बहले बात करते हैं यहाँ पर backy lynch versus Bianca Blair versus Sasha Banks के बारे में यहाँ पर clear favorite है backy lynch obviously यहाँ पर बहुत ज़्यादा फरक ने है पर ठीक है सबसे पहले यहाँ पर favorite है backy lynch उसके बाई chance है Bianca Blair को और सबसे कम chance है Sasha Banks के अगला match हमारे सामने आते है बाई Biggie versus Drew McIntyre का match और यहाँ पर clear favorite आ रहे है बाई Biggie बहुत ज़्यादा chance है बीगी के जीतने के अगला match है जो की होने वाले है एली नसेल match और यह है काफी ज़्यादा फरक है और यहाँ पर जीतने वाले बाई Goldberg अगले match पर हम चलते है और यह है बाई Mansoor versus Ali का match और यहाँ पर कुछ जादा है यहाँ ज़्यादा फरक है लेकिन obviously यहाँ पर Roman Reigns रिटेन करने वाले है बहुत कम फरक है इसका मलग कुछ भी हो सकता है बाई हो सकता है यह भी गलत हो जाए यह जो बैटिंग आट्स है पर obviously काफी ज़्यादा हम यह चीज दिखा देते बाई बैटिंग ओर्स almost यहाँ पर सही होते तो भाई Roman Reigns और Brock Lesnar में ज़्यादा फरक नहीं है आप यह राइड वाली वीडियो देख सकते हैं प्लस अगर आपको जानने कल के SuperSight SmackDown में पूरा जो आप यह मैच कार्ड है कौन कौन से मैचिस होने वाले क्या क्या चीज होने वाले आप यह लेफ्ट वाली वीडियो देख सकते हैं तो भाई लोग अगर आपको वीडियो तो प्लीज वीडियो का आप लाइक करना चाल पर पहले बार तो प्लीज सब्स्राइब कर दें आर मिलेंगे भाई लोग नई वीडियो में तब तक के लिए बाबाई